नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल divya astro में। आज मैं आपको आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी पापंकुशा एकादशी के व्रत कथा सुनाऊंगी। यदि आप भी इस एकादशी का व्रत करते हैं तो आपको यह कथा अवश्य सुननी चाहिए। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, हे कुंती नंदन, आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी का नाम पापंकुशा एकादशी है। इसका व्रत करने से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं और व्रत करने वाला अक्षय पुण्य का भागी होता है। आश्विन शुक्ल एकादशी के दिन इच्छित फल की प्राप्ति के लिए भगवान विष्णु का पूजन किया जाता है और जो मनुष्य कठिन तपस्याओं के द्वारा फल की प्राप्ति करते हैं वह फल इस एकादशी के दिन क्षीर सागर में शेषनाग पर शयन करने वाले भगवान विष्णु को नमस्कार कर देने से मिल जाता है और मनुष्य को यमलोक के दुख नहीं भोगने पड़ते हैं। भगवान विष्णु का ध्यान और स्मरण किसी भी रूप में सुखदायक और पापनाशक है, परंतु पापंकुशा एकादशी के दिन प्रभु का स्मरण कीर्तन सभी क्लेशों और पापों का शमन कर देता है। तो आइए अब हम सुनते हैं इस एकादशी की व्रत कथा। प्राचीन समय में विंध्य पर्वत पर क्रोधन नामक एक बहेलिया रहता था। वह बहुत ही क्रूर था। उसका सारा जीवन हिंसा, लूटपाट, मद्यपान और गलत संगति से सारे पाप कर्मों में बीत गया। जब उस क्रोधन नामक बहेलिया का अंतिम समय नजदीक आने लगा, तब यमराज के दूत बहेलिए को लेने आए और यमदूत ने बहेलिए से कहा कि कल तुम्हारे जीवन का अंतिम दिन है, हम तुम्हें कल यमलोक ले जाएंगे। यह बात सुनकर बहेलिया बहुत ही भयभीत हो गया और महर्षि अंगिरा के आश्रम में तुरंत जा पहुंचा और महर्षि अंगिरा के चरणों में गिरा और गिर के प्रार्थना करने लगा कि हे ऋषिवर, मैंने जीवन भर जितने भी पाप किए, जितने भी बुरे कर्म किए हैं, कृपा करके मुझे आप ऐसा कोई उपाय बताएं कि जिससे मेरे सारे वह बुरे कर्म, सारे पाप मिट जाएं और मुझे मोक्ष की प्राप्ति हो जाए। उसके निवेदन पर महर्षि अंगिरा ने उसे आश्विन शुक्ल की एकादशी का विधि पूर्वक व्रत करने के लिए कहा। महर्षि अंगिरा के कहे और बताए अनुसार उस बहेलिए ने यह व्रत किया और उसके किए गए सारे पाप, सारे बुरे कर्मों से उसने छुटकारा पा लिया और इस व्रत पूजन के बल से भगवान की कृपा से वह विष्णु लोक को गया। जब यमराज के यमदूत ने इस चमत्कार को देखा तो बहेलिए को बिना लिए ही वापस यमलोक लौट गए। तो यह थी हमारी पापंकुशा एकादशी की व्रत कथा। यदि आप भी इस एकादशी का व्रत करते हैं तो आपको यह कथा अवश्य सुननी चाहिए ताकि आपको इस एकादशी का संपूर्ण फल प्राप्त हो सके। जय विष्णु भगवान की। जय।